आज हम पढ़ेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये भी inert pair effect. Inert pair effect क्या होता है, किन एलिमेंट के अंदर होता है, इसके जो बेसिक टर्म है relativistic contraction, Fajans rule, covalent character, ionic character, energy का जो ट्रेंड है, इन सबको हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि ये इनर्ट पेयर इफेक्ट होता क्या है। इसकी डिफिनेशन कुछ यूँ है कि the tendency of N S two pair electron not to take part in bonding in heavier element of post transition element. यानी post transition element, transition element के जो बाद वाले एलिमेंट हैं, डी ब्लॉक के जो बाद वाले एलिमेंट है, मेनली p block, उसके जो हेवियर एलिमेंट है, जो नीचे नीचे वाले एलिमेंट है, उनके N S two pair of electron, यानी N S N N N S यानी एस सब शेल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनका बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा ना लेने को हम बोलते हैं इनर्ट पेयर इफेक्ट। यानी वो जो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, वो इनर्ट रहते हैं और बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा नहीं लेते, इसको हम बोलते हैं इनर्ट पेयर इफेक्ट। सबसे पहले पोस्ट ट्रांजिशन एलिमेंट और हेवियर एलिमेंट क्या होते हैं, वो मेनली ये ग्रुप के एलिमेंट होते हैं, ग्रुप 13, ग्रुप 14, ग्रुप 15। सबसे पहले हम इन एलिमेंट को याद कैसे रखेंगे, इसके लिए मैंने यहाँ पर न्यूमोनिक भी साथ में लिखे हुए और ये एलिमेंट भी लिखे हैं, boron, aluminium, gallium, indium, thallium. इसके लिए आप लोग के पास न्यूमोनिक ये कि बैंगन, आलू, गाजर इन तेली। इसके बाद ग्रुप 14 के जो एलिमेंट हैं, कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन और लेड, सेलेनियम एंड प्लम्बस। कोई सीधा जाए सिंध पंजाब, कोई सीधा जाए सिंध पंजाब, ये इसके न्यूमोनिक है। इसी तरह ग्रुप 15 के element nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony and bismuth. इसके न्यूमोनिक ये है कि नाना पटेकर, ऐश्वर्या राय, सब बिंदास। सबसे पहले आप लोगों ने इन एलिमेंट को याद करना, इन न्यूमोनिक को यूज़ करके। इसके बाद इनके अंदर जो इसकी जो वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, वो N S two N P one है, N S two N P one, यानी वैलेंस शेल में इनके तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसी तरह इस इनके जो होते हैं N S two N P two, इसी तरह इनका एन एस टू और एन पी थ्री। इनके जो ऊपर वाले एलिमेंट होते हैं यानी बोरान, अल्मोनियम और gallium, boron, aluminium and gallium, उनके चूंकि वो N S two N P one valence shell के में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो तीनों बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा ले लेते हैं। लेकिन जैसे जैसे हम नीचे की तरफ आते हैं, साइज लार्ज हो जाते हैं, तो उनमें ये जो एन एस के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, एन एस टू वाले इलेक्ट्रॉन, ये बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा नहीं लेते, जबकि N S N P one के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा लेते हैं। तो इसमें क्या होगा, ये एन एस टू वाले इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा नहीं लेते। जब ये एन एस टू के अंदर जो ये पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है ये बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा ना ले और इनर्ट रहे, इसको हम बोलते हैं inert pair effect. Similarly group 14 में ये N S two N P two, N S two N P two, इसमें भी यही है जो एस के अंदर इलेक्ट्रॉन है, एन एस टू वाले इलेक्ट्रॉन ये बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा नहीं लेते और एन पी टू के अंदर बॉन्डिंग वाले इलेक्ट्रॉन हिस्सा लेते। अब मैं ये बताऊंगा कि ये एन एस टू वाले इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा अब ये एन एस टू वाले इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा क्यों नहीं लेते और एन पी टू वाले इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा क्यों लेते? इसके लिए ये टर्म है relativistic contraction. इसकी डिफिनेशन ये है कि heavy element experience a contraction which draw electron closer to the nucleus than expected. अब जैसे जैसे आप लोग इधर से नीचे की तरफ आते हो, बोरान से थैलियम की तरफ आते हो या कार्बन से लेड की तरफ आते हो, तो न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन ज़्यादा होते हैं। प्रोटॉन क्या कर लेते हैं, वो यहाँ पर अगर एन एस वन वाले इलेक्ट्रॉन है उसको आहिस्ता जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होते, प्रोटॉन ज़्यादा होते हैं तो न्यूक्लियस की होल्डिंग पावर ज़्यादा होती है। उसके साथ जो एस वाले इलेक्ट्रॉन होते हैं वन एस टू वाले, उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेते हैं। सिमिलरली जितने प्रोटॉन जैसे जैसे आप लोग नीचे की तरफ आते हैं, यहाँ पर अगर सिक्स प्रोटॉन है तो इधर लेड के अंदर वो बहुत ज़्यादा हो, प्रोटॉन ज़्यादा हो गए, न्यूक्लियस की जो होल्डिंग पावर है वो ज़्यादा होगी। वन एस इलेक्ट्रॉन को वो अपनी तरफ खींचेगा। सिमिलरली वन एस वाले टू एस को, टू एस वाले थ्री एस को, फोर एस को, फाइव एक्स को, सिक्स एक्स को, और ये, ये सिक्स एक्स टू वाले जो इलेक्ट्रॉन हैं उनको न्यूक्लियस अपने करीब कर लेता है, उसको बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा नहीं लेने देते, क्योंकि साइज बहुत लार्ज हो जाते हैं, प्रोटॉन भी ज़्यादा हो जाते हैं न्यूक्लियस के अंदर, तो जो एस वाले इलेक्ट्रॉन है वो करीब हो जाते हैं, न्यूक्लियस के करीब हो जाते हैं एक्सपेक्टेड से। जितने कार्बन में होंगे उसके मुकाबले में लेड के अंदर वो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा करीब होंगे, तो इलेक्ट्रॉन जब ज़्यादा करीब होंगे न्यूक्लियस के तो वो बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा नहीं लेंगे। इस जो इस, इस तरह की कंट्रैक्शन को हम बोलेंगे relativistic contraction, यानी हेवी एलिमेंट में कंट्रैक्शन एक्सपीरियंस कर लेते, जो वो इलेक्ट्रॉन होते हैं उसको न्यूक्लियस के करीब कर लेते हैं, जितने एक्सपेक्टेशन होती है उससे ज़्यादा वो करीब हो जाते हैं। इसलिए ये एन एस वाले जो है ना वो बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा नहीं लेते और एन पी वाले बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा ले लेते हैं। दूसरी जो बात है, दूसरा आप लोग इसको ये डिफरेंस ऑफ एनर्जी है इससे भी एक्सप्लेन कर सकते हो। अब कार्बन है, यहाँ पर डिफरेंस ऑफ एनर्जी टू एस और टू पी, अगर एस को मैं यहाँ पर ऐसे लिख लूँ, एस का जो ऑर्बिटाल होता है, सिमिलरली पी सब शेल में तीन ऑर्बिटाल होते हैं। अब एस के अंदर दो इलेक्ट्रॉन है और पी के अंदर भी दो इलेक्ट्रॉन, अब ये दो बांड बना लेते हैं, लेकिन यहाँ पर डिफरेंस ऑफ एनर्जी बहुत कम होता है, बहुत कम होता है, तो यहाँ एस से वाला इलेक्ट्रॉन इधर पी के अंदर जंप कर लेते हैं और एक्साइटेड स्टेट में इसके अंदर चार हाफ फिल ऑर्बिटाल आते हैं और हुंड्स रूल के मुताबिक हाफ फिल ऑर्बिटाल बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा लेते हैं। अब जैसे जैसे आप नीचे की तरफ आते हो, ये एस और पी के दरमियान डिफरेंस ऑफ एनर्जी इंक्रीज होता है, डिफरेंस ऑफ एनर्जी इंक्रीज होता है। वो हुंड्स रूल तो डीजनरेट ऑर्बिटाल की बात करते हैं कि ऑर्बिटाल ऑफ सेम एनर्जी। अब जैसे जैसे यहाँ पर आप लोग देख भी सकते हो कि जैसे जैसे आप लोग नीचे की तरफ आते हो टू एस और टू पी के दरमियान जो डिफरेंस ऑफ एनर्जी वो इंक्रीज हो जाते हैं, तो एस से इलेक्ट्रॉन पी के अंदर जंपिंग उसकी मुश्किल हो जाती है। जितना डिफरेंस ऑफ एनर्जी इंक्रीज होगा उतने इलेक्ट्रॉन मुश्किल से जंप करेगा एस पी से। तो जब हम लेड और टिन की तरफ आ जाते हैं, यहाँ पर del E difference of energy बहुत ज़्यादा हो गया। तो ये भी एक रूल है कि डिफरेंस ऑफ एनर्जी जितना ज़्यादा होता है उतने इलेक्ट्रॉन की जंपिंग मुश्किल होगी। अब यहाँ से ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ से जंपिंग करना थोड़ा मुश्किल हो गया, तो इलेक्ट्रॉन जब जंप नहीं कर सकता है तो उसको बॉन्डिंग के अंदर हिस्सा लेना भी मुश्किल हो जाते हैं। तो ये सिर्फ प्रॉपर्टी है कि किसकी, पोस्ट ट्रांजिशन एलिमेंट में जो हेवियर एलिमेंट है, क्योंकि डिफरेंस ऑफ एनर्जी और relativistic contraction. अब देखो जब कभी भी ये इनर्ट पेयर इफेक्ट होता है, inert pair effect, inert pair effect के नतीजे में जो बाण बनता है वो आयनिक बाण बनता है। इनर्ट पेयर इफेक्ट के नतीजे में कौन सा बाण बनता है, आयनिक बाण बनता है। अब यहाँ पर टी टी एल सी एल है, यानी थैलियम क्लोराइड, और यहाँ पर T L C L three है, थ्री क्लोराइड। ये वाला देखो, ये T I T L C L जो है ना ये स्टेबल होता है as compare to T L C L three से, क्योंकि ये नीचे वाला एलिमेंट टी सी एल है ये स्टेबल है as compare to T C L three से, क्योंकि जैसे जैसे नीचे की तरफ आते हो ये सिर्फ पी वाले इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग के अंदर से, इसलिए P B C L two आपके पास क्या है, स्टेबल है as compare to P B C L four. इसको मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करता हूँ। देखना, carbon silicon germanium tin and lead, इसके केस में carbon plus four oxygen state में स्टेबल होते हैं, क्योंकि डिफरेंस ऑफ एनर्जी कम, इलेक्ट्रॉन की जंपिंग आसान है। कार्बन हमेशा के लिए चार बाण बनाता है और वो स्टेबल होते हैं। इसी तरह सिलिकॉन भी चार। ये देखो जैसे जैसे आप लोग नीचे की तरफ आते हो ग्रुप फोर्टीन में तो प्लस फोर ऑक्सीजन स्टेट में वो अनस्टेबल होते हैं। ये कार्बन ज़्यादा स्टेबल होते हैं प्लस फोर में और लेड और टिन कम स्टेबल होते हैं प्लस फोर में, और प्लस फोर फॉर्म में ये कोवेलेंट कैरेक्टर शो करते हैं। कौन सा कैरेक्टर? Covalent character, क्योंकि फजान रूल हमें ये एक्सप्लेन करता है कि केटाइन का साइज जब स्मॉल होगा उसकी पोलराइजिंग पावर ज़्यादा होगी, तो पोलराइजिंग पावर ज़्यादा होगी, कोवेलेंट कैरेक्टर ज़्यादा होगा। कोवेलेंट कैरेक्टर क्या होगा, ये जब प्लस फोर फॉर्म में होंगे तो कोवेलेंट कैरेक्टर ज़्यादा होगा। इसी तरह प्लस टू ऑक्सीजन स्टेट में यहाँ पर एक तो साइज भी लार्ज है और दूसरा एक साइज लार्ज, लार्ज है और चार्ज जो है ना वो कम है, चार्ज कम तो पोलराइजिंग पावर क्या होती है वो भी साथ में पी बी प्लस टू में यहाँ पर चार्ज कम है और साइज क्या है लार्ज है, तो चार्ज जब कम होता है और साइज लार्ज होता है तो आयनिक कैरेक्टर इंक्रीज होते हैं। और ये देखो स्टेबल है, प्लस टू में ये ज़्यादा स्टेबल है, ये उसके बाद, ये उसके बाद, ये उसके बाद, और कार्बन प्लस टू में कम से कम स्टेबल है, कार्बन प्लस फोर में ज़्यादा स्टेबल है और लेड प्लस टू में ज़्यादा स्टेबल है, क्योंकि मैंने बता दिया ये जो वजह होती है ये इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से होती है। Thank you for watching.